ओम जी नमस्कर प्रणाम एक चुँथा शेष रह जाएगा लगभग सोय में छान कर शुबो खाली पेट पिए इसी तरो साम को भी बना कर खाली पेट लेएं इसी तरो दिभ्यो रसमानिक्यो तिन ग्राम दिभ्यो अमृता सत दस ग्राम दिभ्यो प्रवाल पंचामरिक पंच ग्राम दिभ्यो अपरग भस्म पंच ग्राम दिभ्यो मुक्ता पिष्टी चार ग्राम दिभ्यो सर्न बसंत मालती तीन से पंच ग्राम दिभ्यो हिरक भस्म तीन से पंच ग्राम दिभ्यो कासिस भस्म पंच ग्राम सभी उसदों को मिला कर शाट पुडिया बनाएं प्रातो और सम भोजन से आदा घंटा पहले जल, सहत या मलाई के साथ मिलाकर स्रेवन करें इसी तरो दिव्यो केशर गुगूल, दिव्यो आरगबर्धन बटी, दिव्यो उद्रामर्त बटी, एक एक गोली दिन में दो बार प्रातो नास्ते के आदे घंटा बार एवं राती भोजन के आदे घंटे बार गुनगुने जल से, चोबा के तोड़के ले या चूशे इसी तरो गिहों के जावरगा रस 25 मिली, अर्थात लगबग 5 चमुच, गिले रस 25 मिली, अर्थात लगबग 5 चमुच, दिव्यो घृत कुमारी रस, अर्थात एलिविरा रस 25 मिली, लगबग 4 से 5 चमुच, दिव्यो गोधनर 25 मिली, अर्थात लगबग 5 चमुच, पत्ते 5 तुल्शी पत्ते ले लें डोस पीश सभी को मिलाकर प्रातो अफसाम खाली पट शेवन किरें ध्यान दें इहो 16 साल से उपर लोगों के लिए ये मात्रा है छोटे बच्चे को मात्रा घटा दें और ता इसका वान सिक्त या वान फर्थ या आधा मात्रा उमर अनुसर का अनु के लोगों मिलता है सुबह खाली पेट एगार चोबा के दूसले या फुट पीश कर उसका रस निकाल कर सुबह खाली पट लेले साम को भी ले सकते हैं बच्चे को मात्रा घटा दे योदि इसी तरह करेंगे एक महिने जड़ महिने में आप आप बलोड कंसर्टी हो जाएग तो आपको समय लेगेगा इसलिए पानी भी ज़्यादा पिए ध्यान दे गाजर का जूस पिने से भी कंसर ठीक होता है प्रतितीन दोड़ाइलिटर गाजर का जूस इसमें हल्दी का चून पोधिना पत्ते पालप का साग यदि मिलेगा मिला ये थोड़ा संदा नुर्ग मि मिला सकते हैं पानी कितना क्या पीना चाहिए कौपालवाति कैसे करना चाहिए इन सम्मोन में मेरा दूसरी वीडियो देख लें डेस्क्रिस में नीचे लिंक दिया गया है वीडियो पौसंद हने पो लाइक करें कमेट करें शेयर करें यदि मेरा चैनल को सब्स्राइब नही क्लिक क्यालें इची तरों फिर मिलेंगे एक नएव बीडियों साथ शबिक ओम नमस्कार प्रणाँ